CRICKET खेलने के लिए क्या दोबारा पाकिस्तान जाएंगे VIRAT? खुद VIRAT KOHLI का बयान आया है, जहां VIRAT KOHLI ने पाकिस्तान जाकर CRICKET खेलने की उम्मीद जताई है और इसके ऊपर पूर्व पाकिस्तान के कप्तान शाहिद AFRIDI ने क्या बयान दे दिया है, कहां से आखिरकार ये बात उठी है कि VIRAT KOHLI ने पाकिस्तान जाकर CRICKET खेलने की उम्मीद जताई है, उसके बारे में सारी जानकारी आपको देने वाले हैं इस वीडियो में। अंत तक बने रहिएगा हमारे साथ। आपको बता दें, पाकिस्तान के काफी मशहूर माउंटेनियर हैं जिनका नाम है शहरोज काशिफ। शहरोज काशिफ ने अपने सोशल मीडिया हैंडल पर एक वीडियो डाला, जिस वीडियो में वो इस बात का दावा कर रहे हैं कि वीडियो कॉल पर जिस शख्स से वो बातचीत कर रहे हैं वो VIRAT KOHLI है। ये वीडियो 2022 का है, जब काशिफ नेपाल में थे और वहां पर किसी माध्यम से उन्होंने VIRAT KOHLI से वीडियो कॉल पर बातचीत की थी। इस वीडियो में जिस शख्स की आवाज सुनी जा सकती है वो लगती तो VIRAT KOHLI की है, लेकिन इस पूरी वायरल वीडियो में VIRAT KOHLI का चेहरा कहीं पर भी नजर नहीं आ रहा है। अब इस वीडियो में VIRAT KOHLI क्या कह रहे हैं वो मैं आपको जरा बता देता हूं। यहां पर VIRAT KOHLI कह रहे हैं कि hopefully we visit Pakistan soon as other countries have started visiting too, यानी कि बाकी देशों ने पाकिस्तान में आकर CRICKET खेलना दोबारा से शुरू कर दिया है, होपफुली हम भी जल्दी आए। इसके बाद से सभी पाकिस्तान के तमाम CRICKET फैंस इस बात की खुशी में हैं कि VIRAT KOHLI जो है वो पाकिस्तान आकर CRICKET खेलना चाहते हैं, KOHLI जल्दी पाकिस्तान आएंगे। और इसी बीच में पूर्व पाकिस्तान के कप्तान शाहिद AFRIDI ने भी KOHLI का स्वागत करते हुए और KOHLI के इस बयान को अप्रिशिएट करते हुए ये उन्होंने कहा है कि ऐसा एक सेंसिबल स्टेटमेंट आप VIRAT जैसे बड़े क्रिकेटर से आता हुआ देख सकते हैं। और साथ ही में उन्होंने कहा है भला वो टीम इंडिया के साथ आकर चैंपियंस ट्रॉफी खेलें या फिर VIRAT KOHLI आकर पीएसएल खेलें, हम VIRAT KOHLI को पाकिस्तान में खेलते हुए जरूर देखना चाहते हैं। अब आप सोच रहे होंगे इस वीडियो की शुरुआत में मैंने ये क्यों कहा था कि दोबारा क्या VIRAT KOHLI को पाकिस्तान में CRICKET खेलते हुए देखा जा सकता है, क्योंकि इससे पहले एक बार VIRAT KOHLI पाकिस्तान में जाकर CRICKET खेल चुके हैं। यह बात है साल 2006 की, जब अंडर 19 के एक दौरे पर VIRAT KOHLI पाकिस्तान गए थे, तब उन्होंने पाकिस्तान में CRICKET खेला था। लेकिन जब से KOHLI का नाम इतना VIRAT हुआ है CRICKET की दुनिया में, तब से VIRAT KOHLI कभी भी पाकिस्तान जाकर CRICKET नहीं खेले हैं, क्योंकि भारत और पाकिस्तान दोनों ही देशों के बीच के जो राजनीतिक मसले हैं या फिर राजनीतिक जो दोस्ताना है वो कुछ उतना ज्यादा बेहतर नहीं रहा है। इससे पहले आखिरी बार भारतीय CRICKET टीम 2008 में पाकिस्तान गई थी, जब उन्होंने एशिया कप खेला था। लेकिन उसके बाद से BCCI कभी भी इस बात को लेकर राजी नहीं हुआ है कि इंडियन टीम पाकिस्तान जाएगी, क्योंकि BCCI के भी हाथ पीछे से भारतीय सरकार की तरफ से बंधे हुए हैं। जब तक सरकार की तरफ से वो क्लियरेंस नहीं मिलेगा, इंडियन CRICKET टीम आपको पाकिस्तान में जाकर खेलते हुए नजर नहीं आने वाली है। ऐसा बयान BCCI के वाइस प्रेसिडेंट राजीव शुक्ला की तरफ से भी बीते दिनों में आया था। लेकिन VIRAT KOHLI की इस वायरल वीडियो में हालांकि दावा तो नहीं किया जा सकता कि ये VIRAT है, क्योंकि जो आवाज सुनी जा रही है वो VIRAT KOHLI की जरूर है, लेकिन चेहरा नहीं देखा गया है यहां पर VIRAT KOHLI का। आपके हिसाब से क्या भारतीय CRICKET टीम को या फिर VIRAT KOHLI को पाकिस्तान जाकर खेलना चाहिए या फिर नहीं? दीजिए अपनी राय हमें कमेंट सेक्शंस में। इस वीडियो को लाइक करना, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। अभी के लिए मुझे दीजिए इजाजत। जय हिंद, जय भारत।